आपका मेरे चानल में बहुत बहुत सवागता है दोस्तों आज हम लोग इस गनेश मुर्ती का दो पार्ट में मोड बनाएंगे दो पार्ट बोलेगा तो यहां से टोटल अलग और यहां से टोटल दो भाग एक पीछे का टोटल अलग किसी को जोईनने रहेगा यह पार्ट अलग रहेगा यह पार्ट अलग रहेगा यह मोड अलग रहेगा इसके मिट्टी के ऐसे दो पार्ट में ऐसा पार्टिशन करेंगे तोनों साइट में तोटल दोनों अलग साचे बनाएंगे दो पार्ट में दो मोल्ड एक ही मूर्थी रहेगे लेकिन दो मोल्ड बनाएंगे पीछे का और आगे का तो स्टाट करते और शुरुवत करते और सबसे पहले जिस लोगों ने मेरा चैनल सब्क्राइब किया है उन सब का मैं तहे दिल से हर दिक स्वागत करता हो और हर दिक अभीनन दन भी करता हो और बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों इससे सब्सक्राइब करते रहे आपको नए नए कुछ उड़ियों देखने को मिलेंगे नए सिकन पैंखेंगे तो आज ऐख बर को में और सब्सक्राइब करें अब न्यादा ने एक ज़री ऊसे मूटे कुछ तो आज वाला हम पत्लह पानी दाश सब्सक्राइब को अलग अलग करेंगे सीथाी ये लिटेक्स पर-ब्सक्राइब के रते तो अपने ये दूद्थ जाई बर रहे उसका यूज़ करेंगे और मोल्ड बनाएंगे तो चलो अपन शुरुवाद करते हैं पहले इसके दो पार्ट में मिट्टी के पार्ट करते हैं पार्टीशन बनाते हैं दो पार्ट में उसके बाद बनेगा मोल्ड तो दोस्तों यह मुर्ति के ओपर आज हम लेटेस का मोल बनाएंगे और उसके लिए लेटेस रवर लगेगा और साइड में मिट्टी का दो पाड़ बनने के लिए मिट्टी लगेगी तो अभी इसके उपर अपन मिट्टी का दो पाड़ में उसको कनवर्ट कर देते हैं और उसके बाद लेटेस रवर चड़ाएंगे तो चलो यह मु लग रही है तो चलो शिरुवात करते हैं दोस्तों अभी स्टैप का मिट्टी का पट्टी बना के लिए है अभी ये स्टैप लगे गई है ऐसा ऐसा लगा-लगा कि इसका दो पार्ड बनाएगा उसके बाद लेटेश रबत चड़ाएगे लिए पीग है कि अ तो दोस्तों अपना ये पार्ट वन और पार्ट तू ये पार्टिशन हो गया अभी विट्टी का और ये विवाजन भी हो गया एक इस तरफ और एक पिछे की तरफ ये अलग बनेगा और ये अलग बनेगा तोटल तो अभी इससे दो पार्ट में विवाजन होने के बाद इसके उपर आपन लेटेक्स रबर चड़ाएगे तो चलो अभी इसके उपर शुरुआत करते लेटेक्स रबर चड़ाने की तो चलो अभी शुरू करते लेटेक्स रबर लगाने की है देखो इस टाइप का लेटेक्स रबर है देखो इतना पतला है इतना पतला है देखो तो इसको धिरे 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 ऐसा लगाएगे इसको करते दो पतला है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर/. देखो दोस्तों अभी पहली परत्तु चड़ गई, ऐसे कम से कम आठ नव या दस बारा आपन चड़ाएंगे इसको पर तब दो मजबुत हो जाएगा, तो धीरे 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 देशा सुकेगा वैसा उसके उपर परत दर परत हम चड़ाते रहेंगे, इसी तरह इसको मजबुत करते रहेंगे, जितना ज्यादा मारेंगे उतना यह मजबुत होता जाएगा, क्योंकि बहुत पतला रता इसलिए इसको ज्यादा परत चड़ाने पड़ती है, तो अपन इसको धीरे धीरे इसको मारते रहेंगे तो दोस्तों आपना पहला परत तो सुग गया है अभी इसके उपर दूसरा परत आपने चड़ाएंगे लगबख सुग गया है मैं आपको एक दो दिखा सकता हो क्योंकि साथ आड़ या दस बार अगर मारेंगे अगर इतना हर परत अगर आपको दिखाने जाएगा तो बहुत थोड़े लंबा हो जाएगा इसलिए मैंने खाली दो परत दिखाता हो उसके बीच में दो तीन परत करना है तो चुला भी दूसरा परत इसके उपर चड़ा देते हैं अब यह हम कपास से चड़ाएंगे यह जो कपास है इससे ऐसा दूगों के इसके उपर इस तैप का इसा मार्थे जाएंगे झाल झाल करें जुदू का त्युदू करें करें तरहीं जुदू नुच्छ करें जुदू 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 जुदूू यह इन फूक मारने से बबल कि दर आया होगा वह फूट जाएगा तो यह सब होग मारने का है कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब इसा फोक मारें तो छोटा छोटा बोबल होता है ना चोटा बोबल पूरा पूर जाएगा और वह फुट नहीं मंगता है ने तो अपना मोल्ड खराब होता है ऐसा ही रह गया तो ठीक है अब दूसरा हाथ चड़ा दिया है दूसरी लेर चड़ा दिये अभी इसके बाद तीसरा चोटा पाचवा ऐसा मारते जाएंगे और लास्ट वाला आपको दिखाएंगे अगर ज्यादा दिखाने जाए तो बहुत लंबा हो जाएगा तो मेरे दो परत पहले शुरुवात की दिखाए अभी इसके बाद के जितने भी है वह आई से मारके बाद में आपको दि आता है और पाने भी मिक्स होता है इसके लिए कोई अलग कैमीकल नहीं लगता है लेटेक्स अ पानी आप हद्ध हो सकते हैं मेरा हाद को लगाए ना लोगा तो तो कई टेंचन ने कुछ कपड़ा बांदू या माज बांदू लेकिन हम लोगं के आदत पढ़े कि यह सब करने के तो कोई टेंचन की बात नहीं रती है तो चुला अभी इसको सुक ने रू तो दोस्तों अभी इसको बैंडेज काट के लेते हैं इसके उपर बैंडेज लगाना है अभी इसके उ बैंडेज का तुकड़ा करके हम लोग अभी लेते हैं कि ऐसा काट काटके छोटा-छोटा इसको चिपकाएंगे बाद में इसको बैंडेज लगाना बहुत जरूरी है क्योंकि यह बहुत पतला रहता है न रवर तो बैंडेज का सपोर्ट रहेगा इसके उपर तो ठीक ही है इसा फुरा बैंडेज अभी काटके रेडी हो गया है चोटा-चोटा तुकड़ा करके काटा है इसको अभी बैंडेज तो हो गया बैंडेज काटके हो गया अभी इसके उपर और एक रबर का हाथ चड़ाते और दोस्तों क्या मलूम है जैसा ही रबर आपन इसके उपर चड़ाएंगे ना तो जब यह घिला रहेगा ना तभी ताबड़ तो पीए कपड़े का जो बैंडेज है जैसा यह घिला रहेगा ना ताबड़ तो कपड़े का बैंडेज इसके उपर चिपका देने का इसा तो यह चिपक जाएगा अगर इसको रबर चड़ाते इसके उपर पहले हो गया है कम से अब ये नुवा लेयर लगा रहा हो उसके बाद अपन बैंडेज करेंगे इस ताइप का ऐसा कि लगा के लेने के बुड़ा कि अब अब लगा के लेने के बुड़ा कि अब अब लेने के लेचाँ करेंपे इस ताइप। कि अब लेने ुड़ा लेते हो दोस्ताइब हो उना लेक हो नब वगाँ हम पढड़े कहा हुआ आеждो, हुआ है। थाई थाइ कर दो कर दो कर दो लुझ कर दो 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 दोस्तों अभी अपना रबर का पुरा मोल्ड तयार है लेटेक्स रबर का पुरा मोल्ड एक तरफ का तयार है अभी इसके उपर रेजिन का मोल्ड बनाएंगे ताकि इसको मजबुस सपोर्ट रहेगा तो अभी इसके उपर कम से कम मैंने 12 लेयर चड़ा यह तभी यह जाके थोड़ा थिकनेस में बढ़ गया और जाड़ा हो गया इतना पतला रहता है लेटेक्स रबर तो इसके उपर इसके उपर कम से कम 10-12 लेयर तो चड़ानी पड़ती है इसलिए मैंने इसके उपर चड़ा दिया अभी ठीक टाक लग रहा है जब खुलेंगे तो मालूम पड़ जाएगा प्रश्य तो अच्छा ही निकलेगा तो अभी इसके उपर रेजिन का मोड अपन बना देते है ताक यही जैसा यह सामने वाला बना है वैसे पीछे वाला भी बनेगा तो आप समझ जाईए तो इसी ताइप का आप पीछे भी बना सकते है तो अभी यह रेजिन का इसके उपर मोल्ड बना देता हो आपको दिखा देता हूँ ठीक है चोड़ो मैं कंचक को उपाला देता है ना करता है टाहा है को यह शजा कous दो लंगा है अड़योके ताद़ झाल की जखता की झाल है कि यह झाल, कि अच चुटा, कि यहांच कुटी में दुटार हुआ हुआ है अभी इसके उपर वेस्ट लगा के लिए ते तोड़ा वेस्ट लगाना पड़ेगा तो अगर वेक्स नहीं लगाएंगे जो रिलीज वेक्स लगाना ही पड़ता है तो हलका हलका आप सब जगा लगा के लिए आज करके यह जो अंदर जो गड़े इसके अंदर लगाना चाहिए कर दो अंदर लगाना चाहिए कर दो अंदर लगाना चाहिए कर दो अंदर लगाना चाहिए करेंड अब इसके ओपर पेकिंग करेंगा पेक्टिं यह होती है कि जय किरद्धब यह होता है उस्को फ्स जाता है तो उसको थोड़ा सा पैकिंग करके मिट्टी का जो अपना जो रे शाड़ू मिट्टी होते हैं उसके यह इस टाइप की जो मिट्टी होते हैं उसके थोड़ा सा अपन यह थोड़े घड़े भर देंगे इसा हल्गा भर देंगे ज्यादा ने उसके लेवल कर देंगे तो इससे क्या हो एगा मर्लू में आपका जो मोल्ड येंगा निकलेगा है खीचा तानों ज्यादा नहीं करने पड़ेगी ये जल्दी होता है आसानी इसे होता है इस्विर इसको थोड़ा लगाना पड़ता है कि थोड़ा लगणा या बात में निकल जाता है कोई टेंशन ने लगाने से अपका मोल्ड एकदम आसान से निखलेगा लगा मोल एकदम आसान से पकारख व Epic तो चलो अभी कोबार्ड मिक्स वाला रेजिन लेते हैं और इसके अंदर हाडनर डालके भी मिस्स कर देते हैं ज्यादा हाडनर नहीं डालना है दो या तीन परशन डाल दो इससे पहले महीने बहुत बार आपको दिखाया है कि हाडनर कितना डालना है कितना रेजिन लेना है कितना पॉबार्ड लेना है सारी डीटेल हमें इससे पहले आपको बहुत बार दिये है तीन-चार गुडियों मेरा ऐसा ही है पुरा डीटेल है उसके अंदर आप जाके देख सकते हैं तो चलो भी पड़ा-पड इसको लगा देते हैं कितना पॉबार्ड लेना है दूस्तों रेजिन कत्व अभी काम हो गया रेजिन इसके उपर चड़ा दिया और मैट भी चड़ा दिया मैट के ओपर रेजिन मार दिया भी अभी पुरा मूर्ती रेडी है मोल्ड भी रेडी है दोनों रेडी है एक लेटेक्स रबर का मोल्ड और रेजिन का मोल्ड दोनों रेडी है अभी इसके उपर थोड़ा सा और एक fagarmal वरी हो जाएगा तो इसी तरह यह इसके पीछे वाला भी बनेगा तो ऐसा ही सेम पीछे भी बना दो अब बना सकते हैं तो चला आपत सर्फ क technical एक उसके सपुर्णा सर्फ उसके पारिंगेद्ध कर फाइनल हमारें पूर्फ को सब्सक्तूं हरो जायेगा तो उसके बाद पीछे वाला करेंगे, तो चला भी कर देते हैं, इसका फाइनल हाथ मार देते हैं पीछे पीछे वाला करेंगे, वाला करेंगे, तो उसका फाइनल हाइन। कर दो कर दो कर दो कर दो दोस्तों जब भी आप रीजिन मारेंगे ना तो ब्रस पुरा भर जाता है रीजिन से और दूसरे कैमिकल से दूसरे कैमिकल से या पानी से सापने होता है तो उससे आसान तरीका है यह पाउडर लेने का दे जो फ्रेंचक पाउडर रहता है उसको लेने का और उसके अंदर यह गोल गोल के उसको पुरा डुबा के उसको ऐसा है अंदर अंदर इला के उसको अंदर पूरा पाउडर भर देने का यह साप हो जाता है पाउडर से यह साप हो जाता है बाकि कोई तरीका नहीं है कि इसको ब यह आप ध्यान में रखिए इदे पुरा साफ हो गया पुरा साफ हो गया इसके अंदर रेजन नहीं है पौडर गुसने के बाद इसके अंदर पौडर गुसता है तो यह पुरा रेजन निकाल देता है पुरा साफ हो जाता है तो आप इसे तर आप भी साफ कर लो ब्रस कि अब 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 आप कि अब अब कि अब अब आप कि अब